शे इस स्टैंडिंग बिट्विन रीना और सीमा नेक्स संटेंस शे इस स्टैंडिंग अमंग रीना और सीमा इस दोनों स्टैंडिंस में कौन सा सही है between use होगा या among use होगा कौन सा correct है कौन सा incorrect है अगर आपको इस तरह के sentences में problems है आप इस तरह के sentences में ये समझ नहीं बात है कहां पर among use करें कहां पर between use करें तो यह वीडियो आपके लिए काफी important है अब अन तक जरूर देखें कुछ नया सीखने को जरूर ही मिलेगा मेरा नाम है चंदन जा और आप देख रहे हैं Elite Effortless English तो चलिए शुरू करते हैं use of among and between सबसे पहले मैं आपको पता दूँ between और among दुनों का ही मतलब होता है के बीच में यनि किसी चीज के बीच में किसी आदमी के बीच में किसी groups के बीच में जब आपको English में बीच में बोलना हो तो उसके लिए आप among या between का use कर सकते हैं तो सबसे पहले between का use जब दो बेक्ती बस्तू या groups दो groups के बीच में बात हो तो आप between का use करेंगे जैसे she is standing between कविता और करन के बीच में खरी है यहां दो लोग है इसलिए between का यूज हुआ next example I will be at the office between 9 and 11 मैं 9 से 11 बजे के बीच में office में रहूँगा यहां पर मैंने 9 and 11 बोला between के बाद two का यूज नहीं होता आप नहीं बोल सकते between 9 to 11 गलत हो जाएगा between के बाद फिर से preposition का यूज गलत माना जाता है वहाँ two के बदले end का यूज होगा तो क्या होगा between 9 and 11 9 से 11 के बीच में यहां दो टाइम है 9 बजे और 11 बजे इसलिए यहां पर between यूज होगा among का यूज नहीं कर सकते जब दो से अधिक बेक्ती बस्तू या ग्रूप्स के बारे में आप बात करें उसके बीच में बताना हो तब आप among का यूज करेंगे ज़्यादा सही माना जाता है तो वहां पर आप among यूज करेंगे उसका घर पेरों के बीच में छिपा हुआ है यानि बहुत सारे पेर हैं बहुत सारे ट्रीज हैं इसलिए वहां पर among का यूज ज़्यादा सही है अमंग का यूज करेंगे बिट्विन का यूज नहीं करेंगे एक और एक्जामपल जो लेटर यस सम्वेर अमंग ओल दीज पेपर्स आपका लेटर इन सारे पेपर्स के बीच में कहीं पड़ है तो बहुत सारे पेपर्स हैं दो से जादा पेपर्स हैं इसलिए यहां पर among क का यूज हुआ, बिट्विन का यूज नहीं हुआ, अगर नाउन अनकाउंटबल हो, यानि ऐसे नाउंस जिसको आप गिन नहीं सकते हैं, अनकाउंटबल नाउंस है, वहाँ भी अमंग का यूज आप कर सकते हैं, तो यहाँ पर रबिश अनकाउंटबल नाउन है, फिर भी हमने अमंग का यूज किया, यानि अमंग का यूज प्लूरल काउंटबल या अनकाउंटबल कहीं भी कर सकते हैं, अब हम लोग बात कर लें, दो से अधिक के बीच में, अमंग ही के बल यूज होगा, या बिट्विन भी हो सकता है, अगर आप शेर या डिवाइड टर्म यूज करते हैं, वर्ब के रुप में डिवाइड या शेर यूज करते हैं, तो वहाँ पर अमंग और बिट्विन दो में से पांच के बीच में, शेर किया, यहाँ पर टर्म हमने शेर यूज किया, इसलिए बिट्विन और अमंग दोनों ही सही है, नेक्स एक्जमपल, he divided all his money between और अमंग his children and grandchildren, उनके बच्चों और बच्चों के बच्चों के बच्चों के बीच में, पैसे को डिवाइड किया अगर आप difference use करते हैं, sentence में difference term use करते हैं, तो between का use ज़्यादा सही माना जाता है, for example, there are enormous differences between languages, भासाओं के बीच में बहुत ज़्यादा difference है, यहाँ पर difference term use हुआ, इसलिए बीच में के लिए आपने between use क्या अमंग नहीं, अगर sentence में difference use हो, तो between का use करेंगे, अमंग का use नहीं करेंगे, competitive point of view से आप ध्यान रखें, between के बाद फिर दूसरा preposition two का use नहीं होता, different competitive exams में between के बाद two का use करके questions दिया जाता है, जो गलत है, आप वहाँ पर end डाल के उसको correct करेंगे, तो इस वीडियो में हम लोगों ने between और among का सही यूज सीखा, इस वीडियो में इतना ही, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, ताकि आगे आने वाले वीडियो का notification आपको समय पर मिलता रहे, थांक्स पर वाचिंग, बाइब बाई